Hello guys, welcome back to my channel. And guys आज मैं आपको बताने वाला हूं don't touch my phone anti theft application को कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइज अगर आप भी जानना चाहते हो ये एप्लीकेशन है क्या और इसे अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करें तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। वीडियो शुरू करने से पहले गाइज अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए और साथ में इस बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए। तो सबसे पहले गाइज आपको करना क्या होगा, आपको जाना होगा प्ले स्टोर के अंदर don't touch my phone anti theft application को डाउनलोड कर लीजिए। उसके बाद इस एप्लीकेशन के बारे में और भी जानकारी चाहिए तो अबाउट this app का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करके और भी जानकारी ले सकते हैं। इसके रिव्यूज़ रेटेड चेक करना है तो 4.2 उसको स्टार मिले हुए, 39 के इसके रिव्यूज़ है। रेटेड देखते हो 3 plus rated and gain 1 million plus इसकी जो है डाउनलोडिंग है। अब कैसे एप्लीकेशन को यूज़ करना चलिए मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो हम अपने फ़ोन में इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे और गाइस जैसे ही एप्लीकेशन ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद सबसे पहले यहाँ पर आपको लैंग्वेज चूज़ करनी है तो मैंने इंग्लिश लैंग्वेज चूज़ कर ली। उसके बाद ऊपर की साइड में टिक वाले ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे। अब जैसे टिक वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट वाला बटन मिलेगा, आप नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए और उसके बाद गेट स्टार्टेड वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। अब जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद देखते हो यहाँ पर टैप टू देखते हो tap on the picture to active, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो है काम कैसे करता है, जैसे आपका फ़ोन है, ठीक है, आप इसे एक्टिवेट कर देंगे, उसके बाद आपके जेब में रख देंगे या फिर कहीं पर भी आप रख देंगे तो कोई भी इसे टच करेगा तो उसके बाद यहाँ पर क्या होगा कि डायरेक्टली अलार्म बजना स्टार्ट हो जाएगा। जो भी अलार्म की आप रिंगटोन सेट करेंगे उसी हिसाब से इसकी जो है अलार्म बजना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर इसे जो एक्टिवेट करना है यहाँ पर तो टैप टू डीएक्टिवेट, ठीक है, यहाँ पर ये फिलहाल जो है एक्टिवेट है, ठीक है। तो यहाँ पर डीएक्टिवेट करना है कैसे करेंगे, एक्टिवेट करना है कैसे करेंगे, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले तो यहाँ पर इसकी जो रिंगटोन है वो कैसे सेट करनी है, जैसे कोई भी टच करेगा तो किस में आवाज़, किस प्रकार की आवाज़ बजेगी। तो जैसे यहाँ पर ये डॉग वाली है, उसके बाद एक तो ये कैट वाली है, पुलिस वाली है, जैसी भी आपको सेट करनी है आप अपने हिसाब से कर पाएंगे, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल ये पुलिस वाली हम सेट करते हैं, ठीक है। तो गाइज यहाँ पर पुलिस वाली मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर दी। अगर आपको प्ले करके चेक करना है तो यहाँ पर आप कर सकते हैं। इस प्रकार की वॉइस आएगी, आवाज़ आएगी, ठीक है। और इसे अप्लाई करने के लिए क्या करना होगा, अप्लाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और उसके बाद देखते तो यहाँ पर ये पुलिस वाली वॉइस जो यहाँ पर आ चुकी है, ठीक है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर ये आ चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर इजीली अप्लाई करना है तो ईजिली यहाँ पर अप्लाई आप जो है कर पाएंगे। जैसे अप्लाई पे क्लिक करेंगे, अब गाइस इसे एक्टिवेट करने के लिए क्या करना होगा, इसके ऊपर टैप करना होगा। उसके ऊपर टैप करके मैं फ़ोन को हिलाऊंगा तो देखना यहाँ पर जो है सायरन बजना स्टार्ट हो जाएगा। चलिए मैं इसके ऊपर टैप करता हूँ। अब गाइस तो यहाँ पर जैसे ही मैंने इसके ऊपर टच किया, अब यहाँ पर देख तो ये अलार्म जो है बजना स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। इस तरह से ये अलार्म बजना स्टार्ट हो रहा है। इस तरह से इसे पॉज करना है, इसको रोकना है तो फिर आपको क्या करना होगा, इसके ऊपर क्लिक करके आप इसे पॉज कर पाएंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ये जो है स्टॉप हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार से बहुत सारी यहाँ पर आपको रिंगटोन्स मिल जाएगी अलग अलग, जो भी आपको सेट करना आप कर पाएंगे। उसके बाद अगर आप अपना फ़ोन जो है जेब में रखेंगे, यहाँ पर कोई भी टच करेगा, कहीं पर भी रखेंगे तो डायरेक्टली आपके फ़ोन में सायरन बजना जो है स्टार्ट हो जाएगा। तो इस तरह से गाइज आप अपने फ़ोन में don't touch my anti theft application को यूज़ कर सकते हैं।